अब कोशन को रीड करना, कोशन को सॉल करना, ये सारी चीज़े समय के साथ आथ, मैं हमेशा आप से बस यही बात बोलूँगा कि आप तो शायद एक स्टेटमेंट दे के निकल जाएंगे, लेकिन अगर आपने पीछे उतनी मेहनत नहीं करी है, आप टीचर को मद बोलिएगा, उस समय मत बोलिए, पहले आप महनत करिए, महनत करिए जो बोला जारा है उसको फालो करिए, अगर आपको लगता कि निया, आपने सही में बहुत जादा महनत करिया, आपने कोई अपनी तरफ से कमी नहीं चोड़ी, तब आप आके भले हमें पकड़ लीजे, लेकिन मैं जान जाके मैं कुछ चीज़े आपको बताना चाहूंगा तब आप मेरे को स्पेस मतलब जब मैं बोल रहा हूं कि बेटा इट टेक्स टाइम टेक्स टाइम को समझने के लिए प्रैक्टिस करने के लिए टाइम लगता है अगर आप पेशंटली पढ़ाई नहीं कर रहे हैं ठीक है आपकी बोडी उसको यूटलाइज करती है अगर आप ठूशते चले जाओगे न तो निकालते चले जाओगे बोडी विल नॉट यूटलाइज तो एड्यूकेशन बेटा कोई ऐसी चीज नहीं कि यह आपको पेन देगी ना यार आप पढ़ रहे हैं आप दिमाग लगा रह सब्सक्राइज करता है अगर नहीं हो पारे तो यह बताओ मत यह करो सॉल करो यह बताओ मत कि सर मेरे से तो होई ही नहीं पारे है जब स्कूल था तब भी नहीं हो पारे थे और जब आज आपके पास स्कूल नहीं है अब आपके पास सिर्फ तीन लेक्चर्स है दो दो घंटे या ढाई गंटे भी माल आपके पास रिस्ट ओव दा टाइम है अगर आप